जी हां ये सच है मुझे बहुत ही दुख के साथ आपको बताना पड़ रहा है कि 31 दिसंबर 2017 यानि कि जिसके आप चार या पांस दिन बचे हुए 31 तारिक से आप WhatsApp का इस्तेमाल नहीं कर पाऊगे तो आप सदमे में जाओ आपको टेंशन हो उससे पहले मैं आपको ये बता दूँ कि सिर्फ कुछ लोग यानि कि सब के लिए WhatsApp रहेगा सिर्फ कुछ OS कुछ वर्शन्स के लिए WhatsApp आप काम नहीं करेगा 31 तारिक से और ये बात साब-साब WhatsApp के ब्लॉग पर बताये गया है जैसे कि अगर आप इस्तेमाल करते हो Windows का 8.0 का ओपरेटिंग सिस्टम या फिर Blackberry का 10 Android का 2.3.7 या फिर उससे कोई पुराना OS आपके फोन में है तो आपके लिए WhatsApp आपको नहीं मिलेगा आपके फोन में आप WhatsApp का इस्तेमाल नहीं कर पाऊगे बाकी सारे लोग जो है बाकी सारे जो ऑपरेटिंग सिस्टम से उन में जिस तरह से काम कर रहा था वैसे काम करेगा उन लोगों को कोई परिशानी नहीं होने बाली है अब ज़रासा खुसकबरी मैं आपको देदू अगर आपके पास MI का A1 है तो आपके लिए बहुती सकता है Android का Oreo अपडेट जैसे कि इस फोन को जब लॉंच किया गया था नोगट के साथ लॉंच किया गया था लेकिन अब यहां पे बीटा टेस्टर्स यानि कि सिर्फ कुछ यूजर्स को मिल जाएंगे Android का Oreo अपडेट आप उसको 2018 के खत्म होने से पहले ही आप अपने फोन म 2018 एडिसन जो है उसको लॉंच का नोकिया बहुत जल करने वाली नोकिया 9 के साथ उमीद आ जाएगा लेकिन इसमें आपको 4G LTE मिल जाएगा तो अब यहां पे देखते हैं कि इस फोन में किस तरह से कितना अच्छा लगए यूज करने में इंटरनेट बगर है क्योंकि मेरे आपक खाबर है एपल की तरफ से एपल का फोल्डेबल स्क्रीन पैटेंट यानि कि यह फोन ऐसा होगा कि आप इसको किताब के तरह फोल्ड करके जर्में ले सकते हो और जब चाहे आप इसको फिर से खोल सकते हो तो फोल्डेबल श्रीन आपको इसके अंदर मिल जाएगा औ और यह फोन बहुत ही जल्दी एपल लॉंच करने वाली है इसके बारे में ज्यादा जनकरी मैं आपको आने वाले अगले वीडियो में दे दूंगा और अब बात करतें OnePlus के बारे में OnePlus 5 जो स्मार्टफोन इसको इसी साल जून में लॉंच किया गया था लॉंच के कुछ दिन बाद इस फोन में Oreo मिल जा रहा था लेकिन यह सिर्फ कुछ बीटा टेस्टर्स के लिए थे अब यह Oreo का जो OS है इसको सब के लिए कर दिया गया है तो अगर आपके पास है OnePlus 5 तो आप इस्तेमाल कर सकते हो Android का Oreo और इसमें आपको बहुत सारे अच्छे अच्छे चीजे मिलने वाली है तो गाईज यह था Multiple Take Update में सिर्फ इतना ही आज के लिए कल फिर मिलते हैं कुछ नए वीडियो नए टेकनोलोजी के नीउस ले करके लेकिन उससे पहले आपको बता दूँ अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए वीडियो को सेर कीजिए औ और अगर आपका कोई भी राह है कोई भी सुझा हुए कोई भी सवाल है तो आप मुझे कॉमेंट कर सकते हैं आप सबके सवालों के जवाब आपको मिल जाएंगे और आपको एक बात बता दूँ कि अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दिजिए बेल क को एक्किवेट किजिए ताकि हमारे वीडियो जो अपलोड होंगे उसके नोटिफिकेशन्स आपके स्क्रीन पर आ जाएं आज के लिए बस इतना है कल मिलते हैं फिर कोई नए वीडियो नहीं टेक के साथ तब तक के लिए बाए बाए एंड टेक केर